नमस्कार, आप सभी दर्शकों को धनतेरस पर्व की ढेर सारी शुभकामनाएं। आपके साथ मैं हूं चंद्रश्री राजपूत। आज देश भर में धनतेरस का पर्व मनाया जा रहा है। धनतेरस की तिथि आरंभ होने के साथ ही उत्तर फाल्गुनी नक्षत्र लग गया है, जो शाम को छह बजकर चौंतीस मिनट तक रहेगा। इस मुहूर्त में बर्तन और झाड़ू खरीदना बहुत शुभ रहेगा। ऐसा माना जाता है कि धनतेरस के दिन इन चीजों को खरीदने से इनका दो गुना लाभ व्यक्ति को प्राप्त होता है। हालांकि ये सभी वस्तुएं शुभता तभी प्रदान करती है जब इन्हें शुभ मुहूर्त में खरीदा जाए। आज धनतेरस के दिन क्या मुहूर्त है, क्या बर्तन और सोने चांदी की खरीदारी कैसे की जाए, इस पर हम चर्चा करेंगे। और इस चर्चा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं ज्योतिष आचार्य रितु सिंह और पंडित जी श्याम प्रभु आचार्य जी। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस खास कार्यक्रम में। तो आज क्योंकि हमारे साथ स्टूडियो में दो विद्वान मौजूद हैं और आज ये दोनों ही आपको बताएंगे कि आज धनतेरस का पर्व, Diwali की शुरुआत आज से हो गई है, क्योंकि धनतेरस सबसे पहले पर्व मनाया जाता है, उसके बाद बाकी आगे त्योहार होते हैं, जैसे बड़ी Diwali हो गया, भाई दूज हो गया। लेकिन आज धनतेरस के मौके पर आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, इन सभी पहलुओं पर हम बात करेंगे। सबसे पहले हम चलते हैं ज्योतिष आचार्य रितु सिंह जी के पास में। रितु जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका Zee Rajasthan पर। और क्योंकि आज से धनतेरस पर्व की शुरुआत हो चुकी है, सभी लोगों ने अपने घर की सफाइयां कर ली है, झाड़ू पोछा कर लिया है, घर को सजा लिया है और आज तो चांदी चांदी आने वाली है, क्योंकि ये कहा जाता है कि धनतेरस पर धन बरसता है।
बिल्कुल
तो किस तरीके से आज के दिन खरीदारी की जाए? बाजारों में तो बहुत रौनक है ही, लेकिन आप बताइए कि आज क्या सही रहेगा।
बिल्कुल, देखिए सबसे पहले जी न्यूज़ राजस्थान के सभी दर्शकों को धन त्रयोदशी की बहुत बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं। आपके घर हमेशा माँ लक्ष्मी का आगमन रहे। आज के दिन की अगर हम सबसे पहले मुहूर्त की बात कर लें, क्योंकि लोग सबसे पहले सबका प्रश्न यही होता है कि किस समय खरीदारी करें, कब से शुरुआत है, तो आज धनतेरस की जो तिथि लग रही है, त्रयोदशी लग रही है, वो दस बजकर इकतीस मिनट पर आज लग रही है और जो कि कल एक बजे तक रहने वाली है।
जी।
तो इस समय में आप कोई भी खरीदारी कर सकते हैं, वाहन ले सकते हैं, जो कुछ भी आपको लेना है वो आप कर सकते हैं। और धन त्रयोदशी की जो मेन पूजा होती है धनतेरस की, उसका मुहूर्त आज शाम को है छह बजकर इकतीस मिनट से आठ बजकर ग्यारह मिनट तक। तो ये दो समय आप पहले निश्चित कर लीजिए। उसके बाद दिन में अगर आप चाहते हैं कि किस समय पे क्या खरीदारी करें, तो उसके लिए भी मुहूर्त होता है, क्योंकि देखिए साढ़े बारह से और दो बजे के बीच में मकर लग्न है, जो कि चर लग्न है। तो चर लग्न में कुछ चीजों को आप खरीद सकते हैं, जैसे वाहन हो गया, या फिर आपको कुछ ऐसी चीजें घर के लिए कोई सामान लाना है तो वो आप ले सकते हैं। सोना चांदी भी आप खरीद सकते हैं। लेकिन स्थिर लग्न आपको मिल रहा है दो बजे से और साढ़े तीन बजे तक, तो उस समय आपको अपने घर के लिए जो भी आप सामान ले सकते हैं या पूजा पाठ का जो सामान लेना है, जैसे आज के दिन लक्ष्मी चरण, कौड़ियाँ लेनी चाहिए, गोमती चक्र बहुत ज़रूरी है। अभी आपने बात की कि आज झाड़ू लेना भी बहुत शुभ होता है, तो कि इसमें एक छोटा सा एक बात आ रही है कि आज मंगलवार है, तो बहुत से लोग ये पूछते हैं कि मंगलवार को झाड़ू नहीं ले सकते क्या? तो अगर ऐसा आपके मन में कोई संशय है तो आप कल भी झाड़ू ले सकते हैं एक बजे से पहले पहले, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। रेशमी वस्त्र आज आपको लेने चाहिए। साबुत धनिया जो कि ग्रोइंग का प्रतीक है, उसको आज लेना बहुत ज़रूरी है। चावल लेना चाहिए। और सबसे बड़ी बात देखिए, धनतेरस क्यों मनाते हैं? क्योंकि आज के दिन भगवान धन्वंतरी जो कि विष्णु के अवतार माने जाते हैं और वैद्य, हमारे प्रथम वैद्य हैं, तो उनका आज अवतरण हुआ था समुद्र मंथन के दौरान और उनके दोनों हाथों में कलश था, पीतल कलश, जिसमें कि अमृत भरा हुआ था। तो अमृत कलश को हम आरोग्य से जोड़ के देखते हैं, तो आज आरोग्य का भी दिन है। आज के दिन आप चाहे कुछ भी कीजिए, लेकिन भगवान धन्वंतरी की पूजा आराधना अवश्य कीजिए। शाम को अपने घर के नॉर्थ ईस्ट में धन्वंतरी भगवान की प्रतिमा या उनकी तस्वीर आप स्थापित कीजिए और उनकी आराधना कीजिए, जिससे कि वर्ष भर आरोग्य आपके साथ रहे, आप निरोगी रहें, आपको कोई भी बीमारी ना हो। और उनकी पूजा विधि आगे मैं आपको बताऊंगी कि क्या है, किस तरह से करनी चाहिए।
जी।
लेकिन आज धन्वंतरी पूजन, कुबेर जी का पूजा, माँ लक्ष्मी की पूजा, ये बहुत आवश्यक है और शुभ मुहूर्त में करनी आवश्यक है।
जी बिल्कुल, तो रितु जी ने तो आपको ये बताया कि आखिर पूजा किस तरीके से की जानी है, ये आगे हम विधि जानेंगे और क्यों की जाती है और आज क्या कुछ खास होता है, शुभ मुहूर्त भी आपको बता दिया है। आ, अब हम चलते हैं श्याम प्रभु जी आचार्य जी के पास में। आचार्य जी ये बताइए कि ये तो सभी जानते हैं कि कैसे किया जाना है हर साल, क्योंकि Diwali मनाते ही हैं, लेकिन शुरुआत जो धनतेरस की होती है उसे कैसे करना चाहिए? जैसे कि हमने शुरुआत में बताया कि झाड़ू लेना चाहिए, ये सोने चांदी के आभूषण खरीदने चाहिए, क्या ये जरूरी होता है? जैसे कि अगर हम शुरुआत करें तो सिक्के खरीदने बहुत शुभ माने जाते हैं, सोना चांदी लिया जाता है, तो इसकी शुरुआत कैसे होती है धनतेरस की?
ये पंचदिवसीय Diwali पूजा, इसकी शुरुआत धनतेरस के दिन से होती है। खरीदारी आप धनतेरस के दिन भी कर सकते हैं, छोटी Diwali को भी कर सकते हैं और Diwali के दिन भी कर सकते हैं। इस अब सोना चांदी खरीदना है, सबके पास इतना पैसा थोड़ी है सोना चांदी खरीद लेगा, तो हल्दी खरीद सकते हैं, धनिया जैसे अभी जो है ज्योतिषाचार्य जी ने बताया, तो आप धनिया खरीद सकते हैं, आप जो है हल्दी खरीद सकते हैं। ये बड़ी शुभ होते हैं। हम अपने जो हमारा जो जो भी हमारे पर्व मनाए जाते हैं वो हमारे स्वास्थ्य से जुड़े होते हैं। हल्दी बहुत ही स्वास्थ्य के लिए अच्छी होती है, धनिया बहुत अच्छा होता है। हमारे जो किचन होता है उसमें हम इस इन सब चीज़ों का प्रयोग करते हैं, तो ये भी बहुत ही शुभ माना जाता है। अगर कोई सोना चांदी नहीं खरीद सकता है, वो हल्दी खरीद ले, कौड़ी खरीद ले, गोमती चक्कर खरीद ले, छोटे सस्ते आते हैं, और हल्दी खरीद ले, धनिया खरीद ले, इन सबको भी खरीदना बहुत अच्छा माना जाता है। झाड़ू खरीद ले, लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। पंच दिवसीय पूजा में प्रथम दिवसीय ये धन्वंतरी जी का होता है, द्वितीय छोटी Diwali होती है, फिर Diwali होती है, फिर हम जो है गोबर के रूप में गोधन मानते हैं, उसको गोधन के रूप में पूजते हैं प्रतिपदा को, और इसके बाद द्वितीय भैया दूज के रूप में जो है जो है हम लोग पूजा करते हैं। ये पंचदिवस दिवसीय की पूजा की शुरुआत धन्वंतरी दिन के जिसके के समय से होती है। धन्वंतरी भगवान का जन्म जो है भाई ज्योतिषाचार्य ने बताया, समुद्र मंथन से निकले थे, वो सोने के कलश में जो है अमृत लेके प्रकट हुए थे। उस अमृत की कुछ बूंदें पृथ्वी पर गिरी थी, उससे जो जड़ी बूटियां तैयार हुई थी वो सब हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छी मानी जाती है। उस जड़ी बूटी का नाम भी अमृत जो जड़ी बूटी कहा जाता है, जिसको आज कल बोलचाल में जो है लोग उसको अमृता वगैरह आदि कहते हैं। उसको अगर काढ़ा आप पीते हैं तो किसी भी प्रकार का रोग खत्म हो जाता है। तो इस प्रकार से हमारा सबसे बड़ा जो सुख है, सबसे बड़ा जो धन है, वो शरीर का सुख है। स्वस्थ रहे सबसे बड़ा धन है। तो धन्वंतरी भगवान ने जो हमको आशीर्वाद प्रदान किया, जो हमने कलश प्रदान किया, जो ये आयुर्वेदिक प्रदान किया, इससे उनकी आज के दिन हम हर चीज की पूजा करते हैं।
हम्म।
तो आज धन्वंतरी भगवान की पूजा करना चाहिए।
हम्म।
आज आयुर्वेद के जो जड़ी बूटियां उनकी पूजा करनी चाहिए और उससे अपने स्वास्थ्य के लिए भगवान धन्वंतरी से हम स्वस्थ रहें, इसकी उनसे कामना करना चाहिए। ये आज पहली पूजा है। आज हम धन की पूजा आज भी कर सकते हैं, आज भी हम लक्ष्मी गणेश की पूजा कर सकते हैं। पंचदिवसीय पूजा हमने पहले बताया, पंचदिवसीय पूजा कर सकते हैं, पांचों दिन माता लक्ष्मी की पूजा और गणेश जी की पूजा कर सकते हैं। मगर विशेषता बात की जाए आज, तो आज भगवान धन्वंतरी जी की पूजा होती है।
हम्म।
मुहूर्त के बारे में अभी ज्योतिषाचार्य जी ने बताया कि ये मुहूर्त है, उन मुहूर्त में अगर हम भगवान धन्वंतरी की पूजा करते हैं आज के दिन, तो हम पूरा वर्ष जो है स्वस्थ रहते हैं।
हम्म।
हमारे यहाँ हर त्योहार का कोई ना कोई जो है वैज्ञानिक कारण होता है। हम नवरात्रि में नौ दिन व्रत करते हैं। सभी पहले के जो है जो आचार्य होते थे, पहले के जो दोष जो वो होते थे, वैद्य होते थे, वो कहते थे अगर कोई बीमार हो जाए तो भोजन छोड़ दो। अगर आपने भोजन छोड़ दिया तो 75% बीमारी आपकी भोजन छोड़ने से सही हो जाती है, 25% जड़ी बूटी से सही हो जाती है। तो नौ दिन हम, क्योंकि बरसात खत्म होती है, नया मौसम आ, आता है ठंडी का, उसके पहले बहुत सारे फंगस वगैरह घर में होते हैं, घर की सफाई आदि हम करते हैं जिससे वो सब सारी बीमारियां दूर हो जाएं और व्रत करते हैं।
जी।
फिर ये भगवान लक्ष्मी की पूजा करने के लिए घर की सफाई आदि करते हैं, सारा जो है कीटाणु आदि दूर घर से करते हैं, अपने शरीर से करते हैं, तो सारा कुछ हमारा जो है हमारा शरीर स्वस्थ रहेगा। सभी प्रकार से पूजाएं हम करेंगे, हम स्वस्थ रहेंगे। इस प्रकार से व्रत को करना चाहिए। ऐसा किसी भी प्रकार के व्रत में ऐसी चीजें नहीं करना चाहिए जिससे हमारा स्वास्थ्य खराब हो, उसको जरा ध्यान देना चाहिए।
जी।
इसलिए पंचदिवसीय पूजा में भगवान धन्वंतरी, शुरुआत हम किससे करते हैं? अपने स्वास्थ्य से। भगवान धन्वंतरी की पूजा करना चाहिए, उनसे ये जो है प्रार्थना करना चाहिए कि हमारा शरीर पूरा वर्ष जो है स्वस्थ रहे, अगले वर्ष फिर हम आपकी पूजा करेंगे। इस प्रकार एक दिन की अगर आप अच्छे से पूजा कर लिए तो पूरे वर्ष आप स्वस्थ रहेंगे अगर आपने इस नियम से पूजा को किया।
जी। जी, तो आ, किस तरीके से आपको पूजा करनी है, कैसे मन को आपको शुद्ध रखना है, क्योंकि रितु जी आपके पास आना चाहूंगी मैं कि बड़ा ही महत्वपूर्ण होता है पांच दिन का ये त्योहार, बड़ा त्योहार हम सभी के लिए होता है, हिंदू हिंदुओं के लिए खासकर तौर पर। तो ऐसे में puja vidhi, dhanteras पे पूजा अगर की जाए तो puja vidhi क्या होनी चाहिए? बहुत सारे लोगों को सही puja vidhi नहीं पता होती है, अगर आप शॉर्ट में बता पाए।
बिल्कुल, देखिए चंद्रश्री, जो धनतेरस का त्यौहार है पंचदिवसीय में सबसे पहला दिन जो आज से शुरुआत होती है, और जब भी हम किसी मेहमान को आमंत्रित करते हैं तो क्या करते हैं, सबसे पहले अपने घर की साफ सफाई करते हैं, सुसज्जित करते हैं घर को, उनको क्या हमें भेंट देनी है या उनको हमें क्या खिलाना पिलाना है उसकी तैयारी करते हैं। तो ऐसे ही आज तो माँ लक्ष्मी का आगमन हो रहा है हमारे घर में, तो सबसे पहले अपने द्वार को हमें स्वच्छ करना है। और जो थोड़ा सा रिचुअल है कि आप एक कलश में पानी ले लीजिए या गंगा जल ले लीजिए, उसमें गुलाब जल मिक्स कर लीजिए, थोड़ा सा दालचीनी का पाउडर या थोड़ा सा हल्दी का पाउडर उसमें स्प्रिंकल कर लीजिए और उसमें आप थोड़ा इत्र सुगंधी मिला सकते हैं और उससे आपको आज के दिन अपनी दहलीज पर उसको छिड़कना है, जिससे कि घर में शुद्धि आ सके, क्योंकि ये बिल्कुल हम कहते हैं ये मैजिकल वाटर है। उसके बाद द्वार पर आपको बंधनवान जरूर लगाना चाहिए। द्वार पर आपने बंधनवान लगा लीजिए, कुछ लोग नकली फूलों का लगा लेते हैं, वो बहुत गलत है। आपको अशोक के पत्तों का या फिर जो भी आ, मौसमी फूल उपलब्ध है, जैसे कि गेंदे का फूल आजकल है, उसके बंधनवान आप लगाइए। और जो तीसरा काम आपको करना है, क्योंकि लक्ष्मी माता को उनके पति भगवान विष्णु बहुत प्रिय हैं और विष्णु जी जहां हल्दी होती है वहां जरूर आते हैं, तो आज अपने द्वार के दोनों तरफ आपको हल्दी और रोली मिक्स करके, जिससे विष्णु और लक्ष्मी दोनों का आगमन हो, स्वास्तिक अवश्य बनाना है। ये बहुत जरूरी काम है कि जिस द्वार पे दोनों तरफ स्वास्तिक बना होता है वहां पे लक्ष्मी अवश्य आती है और स्थिर रूप से निवास करती हैं। अब जब माता का आगमन हो गया तो उन्हें फिर हमें स्थिर रखना है, उन्हें जाने नहीं देना है, तो इसीलिए उनके पसंदीदा वस्तुएं हमें आज घर में लानी है। देखिए, कमल गट्टा माता को बहुत पसंद है, कमल का फूल देवी लक्ष्मी को बहुत ज्यादा पसंद है, और सिंघाड़े कहते हैं वो प्रतीक है कमल का, तो सिंघाड़े आज के दिन लाने चाहिए, सुपारी लानी चाहिए। जो भी आपकी सामर्थ्य है, आपकी श्रद्धा है और आपके घर की परंपरा है, उसका आज निर्वाह आपको करना है। उस सारी वस्तुएं आप एकत्रित कीजिए। और पूजा विधि बहुत साधारण होती है, सबकी अपनी अपनी श्रद्धा पर निर्भर है, लेकिन जो नियम है, एक, एक चौकी रखिए, उस पर एक लाल वस्त्र बिछाइए, क्योंकि माँ आ रही है तो उनको हमें निवास तो देना है, बैठाना तो है ना, आसन देना है, तो आसन बहुत जरूरी है। उसके बाद आप एक कलश रखिए जिसमें आप जल रख सकती हैं, जल में हल्दी, एक चांदी का सिक्का डाल सकते हैं और उसमें अशोक के पत्ते लगा लीजिए। उसके बाद जो सबसे बड़ी चीज है गौरी गणेश, तो आप सुपारी के रूप में, सांकेतिक रूप में गौरी गणेश की स्थापना कर सकते हैं एक पान के पत्ते पर। और आज के दिन भगवान धन्वंतरी की तस्वीर आपको स्थापित करनी है, एक कुबेर की आकृति, या तो आप उनकी एक मूर्ति छोटी सी ले लीजिए या फिर फोटो ले लीजिए। एक बहुत बड़ी बात जो आज आज लोग भूल जाते हैं, आज अपनी कुलदेवी की पूजा भी बहुत आवश्यक है। अगर आपको अपनी कुलदेवी का पता है, नहीं भी पता है, तो आप एक सुपारी रखकर उस पर मौली अर्पित कर दीजिए और कुछ मौली ज्यादा आप वहां पे रखिए कि पूजा के बाद उस मौली को घर के सभी सदस्यों को बांधना चाहिए, जिससे कि कुल देवी रक्षा करती हैं। और जो पूजा की विधि है, धूप दीप नैवेद्य, तो वो सबको पता है।
सिंपल सी बात है कि आज जो खरीदारी करते हैं, जो लोग बर्तन लाते हैं, तो उसको आज वहां पे आप रख सकते हैं, आप चढ़ा भी सकते हैं।
जी।
कुछ लोग आज जो खरीदारी करते हैं उसको दीपावली के दिन माँ लक्ष्मी के समक्ष रखते हैं, तो वो आपके घर पे की परंपरा पर निर्भर है। लेकिन कुछ नई वस्तुएं, कुछ नया सामान आपको अवश्य रखना चाहिए। चांदी का सिक्का आज के दिन जरूर लाते हैं माँ लक्ष्मी का, अगर आपकी सामर्थ्य है तो आप सोने का भी ला सकते हैं। सोना चांदी दोनों अगर आप नहीं ला सकते हैं तो आज के दिन एक पीतल का कलश बहुत जरूरी है, क्योंकि आज के दिन कलश लाना चाहिए, चाहे छोटा या बड़ा, वो लेकर आइए। चावल भर के उसमें लेके आना चाहिए।
जी।
खील बताशे माँ लक्ष्मी को अर्पण कीजिए। आज के दिन केसर वाली खीर बनाइए और जैसे भी जो हमारी पूजा है, धूप दीप नैवेद्य भोग, आपकी ऋतुफल हैं जो भी आप चढ़ाना चाहें, सूखे मेवे चढ़ाने चाहें, लेकिन कुछ चीजें जैसे खील बताशे और एक पान, तांबूल बहुत पसंद है माँ लक्ष्मी को, तो आज के दिन पान में थोड़ा सा शहद और एक सुपारी रखकर माँ लक्ष्मी को अर्पित कीजिए। फिर आप आरती कर सकते हैं। भगवान धन्वंतरी के लिए खास तौर से उनको पीले रंग के पुष्प पसंद है, पीली मिठाई पसंद है, पीले वस्त्र के रूप में आप उनको एक ओढ़ा सकते हैं। तो इस तरह से आप
तो, तो आपने आपने बहुत ही छोटी और आसान विधि बताई है दर्शकों को, और ये विधि जानकर वो अवश्य ही इसको करेंगे रितु जी। और अब श्याम प्रभु जी के पास चलते हैं। श्याम प्रभु जी, क्या ऐसी आज बहुत एक अच्छा संयोग भी बना हुआ है, उसके बारे में भी हम जानना चाहेंगे। बहुत सारे लोगों को इसके बारे में भी नहीं पता होगा। और आज के दिन में क्योंकि आज से Diwali की बड़े पर्व की शुरुआत हो जाती है, तो छोटी छोटी चीजें घर में लेकर आते हैं, तो क्या शुभ रहता है, कौन सी चीजों को घर में लाना चाहिए आज के दिन?
वैसे तो लक्ष्मी को हम पूरे वर्ष चाहते हैं कि हमारे घर पे लक्ष्मी आए, ऐसे नियम बनाए गए हैं कि नित्य उन नियमों को पालन करना चाहिए, जैसे कि द्वार की पूजा, द्वार में जो है चौक पूरना, द्वार को सजाना, ये हम वर्ष भर कर सकते हैं। वर्ष भर लोग चौक पूरते हैं, वर्ष में भी द्वार की सफाई रखनी चाहिए। और हमारा जो किचन होता है, किचन की सफाई रखना, रात में कभी जूठे बर्तन नहीं छोड़ने चाहिए। अगर लक्ष्मी को आप चाहते हैं, नित्य लक्ष्मी आती है देखने के लिए। और जिन घरों में जो है रात में बर्तन जूठे रहते हैं, वहां पर लक्ष्मी का धीरे धीरे जो है पलायन हो जाता है। इसलिए इन चीजों का ध्यान हमें वर्ष भर करना है। मगर क्योंकि कहते हैं कि लक्ष्मी जी Diwali के दिन विशेष रूप से हर घर में देखने जाती हैं और हर घर को देख, जिस जो घर सबसे उनको साफ सुथरा लगता है वहां पर ज्यादा कृपा होती है। जिस प्रकार से आप सफाई घर की करेंगे, विशेषकर द्वार की, किचन की, इन जगहों की सफाई अगर बहुत अच्छी रहेगी तो माता की कृपा उसी प्रकार से उन लोगों को प्राप्त होती है। इसलिए Diwali के दिन, ये पंचदिवसीय जो Diwali की पूजा है, इन दिनों में आपको द्वार की सफाई, आपको किचन की सफाई, आपको जो है अपने वॉशरूम की भी सफाई, ये बहुत ही विशेष रूप से रखना। वैसे तो नित्य का हम बता ही दें कि नित्य करना चाहिए, क्योंकि Diwali के दिन माता जी आती हैं विशेष रूप से सब घरों पर, सब घरों पर देख करके उनकी उसी प्रकार से उनकी कृपा होती है। आप जिस प्रकार से सफाई रखेंगे, आप इसको प्रैक्टिकल में देख सकते हैं। जिन लोगों घर में बहुत अच्छी सफाई रहती है उनके घर में माता की कृपा वैसे ही रहती है। कहते हैं माता जी की कृपा और माता जी का स्थायित्व होना, माता जी आई और चली गई ये भी तो अच्छा नहीं है। हमारा स्थायी रहे माता जी। और माता जी का वाहन क्या है, माता जी आती कैसे हैं, तो भाई बताया अगर सभी लोग जानते हैं माता जी का वाहन है गरुड़, वो माता जी का वाहन है उल्लू।
उल्लू पे आती हैं। तो हम लोग चाहते हैं कि माता जी उल्लू पे ना आए, माता जी गरुड़ पे आए। तो गरुड़ पे तब आएंगी जब भगवान विष्णु की पूजा हम करेंगे। भगवान विष्णु जिस, जिस वाहन में आएंगे तो उसी में माता जी को लेकर के आएंगे। हम किसी को अकेले बुलाएंगे तो वो अपने वाहन पे आएंगी। हम लक्ष्मी जी को आवाहन करेंगे तो लक्ष्मी जी अपने वाहन से आएंगी, उनका उल्लू वाहन है। हम जब भगवान विष्णु के साथ लक्ष्मी जी की पूजा करते हैं, लक्ष्मी जी को आवाहन करते हैं, लक्ष्मी जी को बुलाते हैं, तो माँ लक्ष्मी गरुड़ के साथ में बैठ के आती है। गरुड़ क्या है? सरस्वती का प्रतीक है। हमको लक्ष्मी भी चाहिए, हमको सरस्वती भी चाहिए, यानी हमारे अंदर सरस्वती भी हो जिससे हम जो है विद्वान भी रहें। इसलिए माता लक्ष्मी के साथ में भगवान विष्णु की पूजा होती है। और प्रथम दिवस धनतेरस के दिन भगवान जो हम धन्वंतरी की पूजा करते हैं वो भगवान विष्णु की ही पूजा, भगवान विष्णु ही धन्वंतरी का स्वरूप लेकर के आए हैं। इसलिए प्रथम दिवस सबसे पहले किसी की अगर पूजा होती है Diwali में तो भगवान धनतेरस की यानी भगवान विष्णु की पूजा होती है। जब भगवान विष्णु प्रसन्न हो जाते हैं, जिस घर में स्थायित्व कर लेते हैं, रुक जाते हैं, वहां पर मां लक्ष्मी वहां पर स्थायी हो जाती है। पूजा की विधि पंचोपचार पूजा है, षोडशोपचार पूजा है, राजोपचार पूजा है। पंचोपचार पूजा क्या है? हमने जल से कि कोई हमारे घर पे आता है तो सबसे पहले हमारी परंपरा है उसके पैरों को धोते हैं, उनको स्नान करवाते हैं, उनको आचमन करवाते हैं जल से। इस प्रकार जो है जल से स्नान हो गया, फिर उनको जो वस्त्र पहनाते हैं, वस्त्र का हो गया। इसके बाद धूप दीप नैवेद्य, उनको धूप दिया, उनको आरती दिखाई, और नैवेद्य यानी नैवेद्य जो आप उनको चढ़ाना चाहे, कोई पंचमेवा चढ़ाता है, कोई खीर चढ़ाता है, जिसके पास जो है वो उनको भोग लगा दे माता को। इस प्रकार से जब हम पूजा करते हैं पंचोपचार, जो राजो षोडशोपचार पूजा करना चाहती है उसकी विधि और बढ़ जाती है। सोलह प्रकार की चीजों से पूजा की जाती है, पंडित जी लोग करवाते हैं षोडशोपचार पूजा, वो तो ए, हम तो पंचोपचार ही कर पाते हैं, जो को लोग मंत्र आदि नहीं जानते, विधि नहीं जानते हैं, तो पंचोपचार पूजा से भी माता प्रसन्न होती है। पंचोपचार पूजा से भी सभी देवता प्रसन्न होते हैं। जब षोडशोपचार पूजा होती है उसमें पंडित जी को बुलाना पड़ता है, वो षोडशोपचार पूजा करवाते हैं। राजोपचार क्या है? अब हम राजोपचार पूजा के लिए सोने का कलश रखते हैं, हर आदमी कलश सोने का कलश नहीं रख सकता। राजोपचार जब पूजा होती है, राजा लोग पूजा करते थे तो सोने का कलश, चांदी का कलश, इस प्रकार से बहुत सारे जो है भंडारे आदि करते हैं। बहुत से पंडितों को बुला करके, कोई एक पंडित जरूरी नहीं कि एक ही पंडित से हम पूजा कराएंगे, हमारे पास पैसा है पंडित जी को देने के लिए, तो हम बहुत सारे पंडितों को बुला करके पूजा करवाते हैं। इस प्रकार पंचोपचार पूजा, षोडशोपचार पूजा और राजोपचार पूजा करते, क्योंकि अब Diwali आदि में हर घर में हर एक पंडित का पहुंचना बड़ा मुश्किल होता है, हर व्यक्ति पंडित जी को बुलाना संभव नहीं होता है। तो आप पंचोपचार पूजा माता की कर लीजिए बड़ी विधि के साथ में, धूप दीप नैवेद्य जो आपके पास है। भगवान मन, निर्मल जनमन सो मोहि पावा, मोहि कपट छल छिद्र न भाव। भगवान निर्मलता आपकी देखते हैं। आप अगर शुद्ध भाव से भगवान की पूजा कर रहे हैं, विधि आगे पीछे भी हो रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि आप निर्मल मन से कर रहे हैं ना।
जी,
जब भगवान विदुर के यहाँ गए तो उनकी पत्नी ने केला के छिलके उनको खिलाए, केला के गूदा जमीन पे डाल दिए, मगर उनकी क्या कि अंतरात्मा बहुत शुद्ध थी। जब उन्होंने कहा हमसे धोखा हो गया, भगवान ने कहा जो प्रेम आपके छिलका खिलाने में था, अब गूदा खिलाने में नहीं है। इसलिए भगवान प्रेम देखता है, निर्मल जनमन सो मोहि पावा, मोहि कपट सचेत। आप अपनी निर्मलता नहीं, आपको बाहरी सफाई ही नहीं करना है, आपको अंतरात्मा की सफाई करना है। आपके अंदर अगर निर्मलता नहीं है, आप पड़ोसी से जलन करते हैं, पड़ोसी की दो गाड़ी आ गई, हमारे पास तो एक गाड़ी नहीं है, आपका Diwali पूजा बेकार है, आपकी धन्वंतरी पूजा करना बेकार है। आपके मन में सफाई होनी चाहिए। अपना हमारे यहाँ का तो कंसेप्ट भी यही है, धर्म की जय हो, अधर्म का नाश हो, प्राणियों में सद्भावना हो, विश्व का कल्याण हो। हम नहीं कहते हमारे घर का कल्याण हो, हमारे जिले का कल्याण हो, हमारे दिल्ली का कल्याण हो, हमारे देश का कल्याण हो, हम कहते विश्व का कल्याण हो। अंतरिक्ष की शांति को भी हम कहते हैं, सारा विश्व जब शांत होगा तो हम भी शांत होंगे, सभी लोग सुखी रहेंगे, हम भी सुखी रहेंगे। इसलिए अपने मन की निर्मलता भी बहुत जरूरी है। मैं इस पर बहुत जो है जोर देता हूं निर्मलता के लिए कि आप घर की सफाई भी करिए, अपनी भी सफाई करिए और अपने अंतरात्मा की भी सफाई करिए, तभी अच्छे से Diwali मन पाएगी। आप किसी से भी ईर्ष्या आदि द्वेष मत करिए। अपने जो है, जिसको जो खरीद सकता है बहुत अच्छा है, हम धनिया खरीद सकते हैं, हम हल्दी, इसलिए हमने हमने नहीं कहा आप सोने का गोल्ड का ही खरीदिए, जिसके पास है वो सोने का कलश खरीदे, नहीं है तो आप चांदी का खरीदिए, नहीं है तो आप पीतल का खरीदिए, तांबे का खरीदिए, नहीं है तो आप अब स्टील तो लोग खरीदते नहीं, स्टील का बर्तन वो लोग कहते भाई स्टील तो उसमें नहीं आता, लोहा है, मगर खरीद सकते हैं आप, ऐसी कोई रोक नहीं है आपके पास जिस प्रकार है। मगर अगर आप जो है मांगलिक चीजें खरीदते हैं तो बहुत अच्छा है। आप जो है जैसे बताया हल्दी है, धनिया है, ये सब भी खरीद सकते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं। आपके मन की निर्मलता है, माता लक्ष्मी की कृपा सब पे होती है, सबकी जो है अच्छे समय आता है। जिस प्रकार से आप माता को मानेंगी तो माता की कृपा उसी व्यक्ति पर उसी प्रकार से होगी।
ये बहुत ही अच्छी बात कही है आचार्य जी ने। और देखिए ये बात आप आप लोग भी गौर करिए और इसको भी आप आत्मसात करने की कोशिश कीजिए कि बाहरी सुंदरता, बाहरी स्वच्छता, बाहरी दिखावा तो हम बहुत कर लेते हैं, लेकिन अंदर जो मन की शुद्धि है वो करना बहुत जरूरी है। रितु जी, आ, कौन सी ऐसी चीजें हैं जो हम कर सकते हैं, क्योंकि धनतेरस के दिन माँ लक्ष्मी की पूजा होती है, चांदी के कोई माता जी की मूर्ति लाता है, कोई मिट्टी की भी आजकल प्रचलन है, मिट्टी के भी माता जी ला सकता है, लेकिन ऐसी आ, कौन सी चीजें करें कि कोई मंत्र हो, कोई ऐसी चीज हो जिससे लक्ष्मी घर में टिकी रहे, भागे ना, ये बहुत लोग जानना चाहते हैं।
बिल्कुल, देखिए प्रशंसा सबको बहुत प्रिय होती है और ईश्वर को हम प्रसन्न करने के लिए जब हम उनके मंत्रों की चैंटिंग करते हैं, जाप करते हैं, उनकी स्तुति करते हैं या विनम्र भाव से उनकी प्रार्थना करते हैं तो सबसे ज्यादा प्रसन्न होते हैं भगवान। आप दुनिया भर की चीजें उनको चढ़ाइए, लेकिन सिर्फ हाथ जोड़ के अगर हम विनम्रता से उनकी प्रार्थना करते हैं तो माता लक्ष्मी या कोई भी देवी देवता हो वो हमेशा आपके घर में वास करते हैं। और आज धनतेरस के दिन तो हम हमें अपनी धन वृद्धि के उपाय करने होते हैं, क्योंकि देखिए आज के समय में धन सबको चाहिए, बहुत आवश्यक है।
और माता लक्ष्मी धन की देवी हैं, कुबेर जी की आज पूजा करते हैं क्योंकि वो धनाध्यक्ष हैं, यक्षराज हैं और देखा जाए तो हम बोलते हैं ना खजांची है, वो कैशियर। तो आज के दिन अगर आपको आपके घर में धन तो आ रहा है बहुत, लेकिन धन का मैनेजमेंट नहीं हो पा रहा है या आपके ऊपर बहुत ज़्यादा लोन है, तो फिर आप बहुत ध्यान से आज कुबेर जी की पूजा करनी आपको बहुत आवश्यक है, क्योंकि आपके धन का जो व्यवस्थीकरण है, जो मैनेजमेंट है, वो करने वाले कुबेर जी हैं। तो आज उनकी पूजा अवश्य कीजिए। कहते हैं कि कुबेर जी को ईश्वर के साथ नहीं पूजा करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आज के दिन आप कर सकते हैं। फिर उनको आप घर के नॉर्थ में आप रख सकते हैं, क्योंकि उत्तर दिशा कुबेर की होती है। इसलिए हम बताते हैं ना कि घर की अलमीरा जिसमें कि हम कैश रखते हैं, जेवर रखते हैं, हमेशा दक्षिण दीवार की तरफ होनी चाहिए कि जब वो खुले तो सामने उत्तर दिशा हो, क्योंकि उत्तर दिशा हमेशा कुबेर की होती है। कुबेर जी का आशीर्वाद मिलता रहता है। कुबेर जी को श्वेत वस्त्र या फिर श्वेत कलर की कोई मिठाई या फिर सफेद फूल जरूर चढ़ाइए आज के दिन, क्योंकि ये उनका पसंदीदा रंग है। सबसे बड़ी बात, आज के दिन कुबेर निरंजन दीप जलाइए आप, बहुत अच्छा उपाय है। वैसे आप रोज भी कर सकते हैं, क्योंकि कुबेर दीप बहुत से घरों में आपने देखा होगा कि रोज जलाया जाता है, उसमें कुछ नई बात नहीं है। वो दीप थोड़ा सा ऐसा होता है कि आगे की तरफ से थोड़ा सा बढ़ा हुआ होता है और स्टैंड वाला दीपक होता है। उसमें विशेषता ये होती है कि वो कभी भी खाली दीपक नहीं जलता है घी का। उसमें आप दो लौंग डाल सकते हैं, एक छोटा सा सिक्का डाल सकते हैं, या फिर दो तीन अक्षत के दाने डाल दीजिए, एक इलायची डाल दीजिए, जो कुछ भी हो, कभी भी खाली दीपक मत जलाइए। तो कुबेर जी के नाम पर आज के दिन शाम का समय जो मैंने आपको बताया, प्रदोष काल साढ़े छह से और आठ बजे के बीच में एक कुबेर निरंजन दीप अपने घर के नॉर्थ में उत्तर दिशा में अवश्य जलाइए, जो कि भगवान कुबेर को समर्पित हो। आप ऐसा करके देखिए, और ये दीप अगर अखंड होता है तो और भी अच्छी बात है, आपके घर में हमेशा लक्ष्मी की प्राप्ति रहेगी। आज के दिन का एक पोटली का बड़ा महत्व है। आपने बहुत कई बार सुना होगा, बहुत लोगों के मुंह से सुना होगा कि कुबेर पोटली में ऐसी क्या खास बात है। एक लाल कपड़ा ले लीजिए, उसमें आप साबुत धनिया रख दीजिए, दालचीनी का छोटा सा एक टुकड़ा डाल दीजिए उसमें, तीन गोमती चक्र, दो श्वेत कौड़ी डाल दीजिए, एक शांति कौड़ी उसमें आप डाल सकते हैं, थोड़ी सी लाल गुंजा डाल सकते हैं इसको, और एक चांदी का सिक्का जो आज आप आज के दिन खरीदते हैं या जो आपके पास हो वो आप करके उसको माँ लक्ष्मी के दिन, आज के दिन माँ लक्ष्मी के चरणों में रख दीजिए। आज के दिन रखे रखिए उसको तीन दिन तक रखिए, Diwali तक रखिए, और दीपावली के बाद जो सुबह आप नहा धो के उस पोटली को वहां से माँ लक्ष्मी के चरणों से उठाइए और अपने घर की तिजोरी में रख दीजिए। इससे कहते हैं कि साल भर आपके घर में स्थिर लक्ष्मी बनी रहती हैं, आपका धन फालतू चीज़ों में व्यर्थ नहीं होता है, हमेशा सही जगह आपके धन का जो मैनेजमेंट है वो होता है और हमेशा एक धनागम पड़ा रहता, आता रहता है आपके घर में। एक देखिए नॉर्थ ईस्ट में अगर हम आज के दिन एक पानी से रिलेटेड कहते हैं ना, एक शावर या फव्वारा, वो आप लेके आज के दिन रख सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा होता है।
जी।
इससे कहते हैं कि फ्लो ऑफ मनी हमेशा आपके धन में आना जाना जो होता है ना, पैसा हमेशा आता रहता है। ये छोटे छोटे से उपाय हैं। और आज के दिन जो खरीदारी करनी है, देखिए सोना चांदी हीरा मोती आपको जो खरीदना है खरीदिए। आज माँ लक्ष्मी के लिए रेशमी वस्त्र या एक चुनरी खरीदिए।
जी।
और माँ को श्रृंगार बहुत पसंद है, सुगंध बहुत पसंद है, तो माता को एक गुलाब का इत्र, कमल का इत्र आप ले सकते हैं, कमल का पुष्प ले सकते हैं और श्रृंगार अच्छा अच्छा लेकर आज आप माँ को अर्पित कीजिए, जिसमें कि सिंदूर है, बिंदी है, महावर है, चूड़ियाँ हैं। ये चीज़ें माँ लक्ष्मी को बहुत प्रसन्न करती हैं, खुश होती हैं माँ और आशीर्वाद देती हैं। माँ की आप स्तुति कर सकते हैं।
जी।
ओम श्रीम नमः, आपने बोला क्या ऐसा मंत्र है, देखिए सबसे सिंपल सरल मंत्र है ओम श्रीम नमः का आज आप जाप कीजिए। और नहीं तो माता के लिए तो बहुत सारे मंत्र हैं, आप दुर्गा सप्तशती में देख सकते हैं। देही सौभाग्यम आरोग्यम देही में परमम सुखम रूपम देही जयम देही यशो देही द्विषो जही, ये आप मंत्र से माँ की आराधना कीजिए, माँ आपको रूप देंगी।
जी। बिल्कुल, तो ये ये कुछ ऐसे मंत्र आपको रितु जी ने बताए हैं जो आप इन्हें पढ़ेंगे, इनकी बार बार जप करेंगे तो अवश्य ही आपके घर में माँ लक्ष्मी आएंगी और स्थिर रहेंगी, यानी कि कहीं जाएंगी नहीं, भाग के आपके घर में ही रहेंगी।
बिल्कुल।
आ, बहुत बहुत शुक्रिया श्याम प्रभु जी आपका भी और रितु जी आपका भी, आप हमारे साथ स्टूडियो में यहाँ पर मौजूद रहे, आपने इतनी सारी चीजें बताई और धनतेरस पर आपको क्या करना है क्या नहीं करना है ये सारी जानकारी आप तक पहुंचाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और इसी के साथ हमारे इस खास कार्यक्रम में आज बस इतना ही, लेकिन हम आपके साथ लगातार बने रहेंगे। आप देखते रहिए Zee Rajasthan. नमस्कार।